अगर आपके पास iQOO 9T SE Pro या फिर 9 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप ringtone के वॉल्यूम्स को कैसे चेंज कर सकते हैं। आपका नोटिफिकेशन का वॉल्यूम है या फिर आपका इनकमिंग ringtone बज रहा है तो उसका वॉल्यूम जो है कम या ज़्यादा सेट करने के लिए जाएंगे सेट सेटिंग पे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे sound and vibration पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे देखो ये सारे वॉल्यूम के ऑप्शन हैं, ठीक है। एक तो मीडिया वॉल्यूम होता है जो आपको नोटिफिकेशन आते हैं ना मीडिया की तरफ से उसके, और इसके बाद यहाँ पे ringtone वॉल्यूम, जो इनकमिंग कॉल आती है उसका वॉल्यूम आप कम या ज़्यादा रखना चाहते हैं तो उसको सेट कर लेंगे। नोटिफिकेशन आपको रिसीव होते हैं तो बार बार टिंग टिंग की आवाज़ आती रहती है तो उसको थोड़ा सा नॉर्मल सेट कर लेंगे ताकि डिस्टर्बेंस ज़्यादा ना हो। अब अलार्म जो बजता है मॉर्निंग में उसका वॉल्यूम आप कितना सेट रखना चाहते हैं वो कर लेंगे। तो इस टाइप से ये वॉल्यूम्स हो गए और यहाँ से आपके vibration आ जाते हैं जिसमें आपका मीडिया ringtone और ये वॉल्यूम, मीडिया का और ringtone का वॉल्यूम एडजस्ट कर सकते हैं आप बटन से। जैसे कि आप बटन से कम या ज़्यादा करते हैं तो क्या होना चाहिए, मीडिया की आवाज़ कम होनी चाहिए या ringtone कम होना चाहिए। तो ये मैंने मीडिया रखा हुआ है। अब यहाँ पे vibration आ जाती है तो vibration का पैटर्न यहाँ से आप बंद कर सकते हैं, ऑलवेज वाइब्रेट भी कर सकते हैं या फिर ग्रेजुअली इसको सेट कर सकते हैं। ग्रेजुअली में अच्छा मतलब सेट रहता है, बंद करना तो बंद कर लेंगे यहाँ से। और इसके बाद यहाँ पे vibration ज़्यादा होनी चाहिए तो ज़्यादा कर लेंगे, कम या फिर सबसे लो। ये मीडियम है, ये लो है। और इसके बाद यहाँ पे vibration जो है नोटिफिकेशन के लिए कैसी होनी चाहिए, मीडियम या लो या फिर हाई, या फिर ऑफ़ करनी है तो ऑफ़ कर लेंगे यहाँ से। तो ये हो गया sound and vibration की सेटिंग। बाकी यहाँ पे ringtone वगैरह चेंज आप कर सकते हैं और ये अलग-अलग साउंड है जिनको आप टर्न ऑफ कर सकते हैं, जैसे डायल पैड का screen lock, charging sound, touch sound, screenshot का साउंड यहाँ से, ठीक है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।